आज हमें खिचडी रेसिपी बनाएंगे मसूर दाल खिचडी जो हमारे ऑफिस की कैंटीन में बहुत ही रिगुलरली बनता है और मुझे और हमारे सभी फ्रेंड्स को बहुत एच्छा लगता है अगर आपको हमारे आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे ज़रूर लाइक और और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पर मोर सच रेसिपी प्लीज विजिट आप साइट विजास्रेसिपी डॉट कॉम थैंक्स आलट फॉट वाच्ट मसूर दाल खिचडी बनाने के लिए हमने लिया है यह एक कप मसूर दाल या रेड लेंटिल एक कप राइस हाफ ट प्लीज आप सब्सक्राइब कर लिया है तीन विसल तक मसूर दाल खिचडी बनाने के लिए हमने बाकी इंग्रीडेंट्स लिया है यह दो टेबल स्पून घी या क्लारिफाइड बटर दो टेबल स्पून ओईल यह पानी यह रल्दी टू टोमाटो स्वाइन लिचॉप्ट टू अनियंस फानली चॉप्ट सॉल्ट ऐस पर टेस्ट यहां हमने सेंधा नमक यूज किया है वन टीजपून रैचिली पावडर फीजपून हींग 1 टीजपून जीरा 1 टीजपून राई 3 ग्रीन चिली फानली चॉप्ट कुरियांडर फानली चॉप्ट एट टुटें गर अबली पॉड्स जिसे हमने प्रश कर लिया है तो चलिए बनाते हैं मसूर दाल के चलिए हमने गैस आउन कर लिया है पैन में डालेंगे यह घी या क्लारिफाइट बटर दो टेबल स्पून ऑईल तेल और घी गरम हो गया है अब हम इसमें डालेंगे यह राई जीरा दाली और जीरा स्क्लटर होने के बाद हम डालेंगे यह हिंग इसमें डालेंगे यह दालीक प्रेस्ट मिक्स करें है नादली फ्राइब होने के बाद हम डालेंगे यह अनियम मिक्स कर देते हैं अनियन सॉट हो गया है अब हम इसमे डालेंगे यह तमाटर बाक्की सारे मसालें यह अटो होगे हल्दी रेचली पाउड़ सेंधा नामा अब हम इसे लो प्लेम में प्रमैटो अच्छी तर अच्छी तर से प्राइब होने पे इसे फ्राइब कर दो इस दो आदे हैं अब हम इसमें डादेंगे कुप्ट राइस और मसूलता मिक्स कर देते हैं इसे हम यह थिक कंसिस्टेंसे रख सकते हैं वगर थोड़ा सा पतला चाहिए तो हम इसमें आधा कप पानी डादें मिक्स कर देते हैं हमारा यह मसूर दाल खिचडी तयार है गया सॉब कर देते हैं इसे बाल में सर्व कर लिए हमारा यह मसूर दाल खिचडी तयार है हमने इसे गार्निश किया है कुरियांडर के साथ और सर्व किया है अचार और देही के साथ हमार यह हमार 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 प्रया हमार आर कर दो हमार झाल झाल